नमस्ते एवरीवन, इस वीडियो में हम बात करने वाले syntax analysis के ऊपर। अब syntax analysis के दो काम होते हैं। सबसे पहला काम होता है कि जो सेंटेंस उसके पास आता है वो सेंटेंस ग्रामेटिकली करेक्ट है या नहीं, वो ये देखता है। एंड दूसरा काम जो वो करता है वो है पार्सिंग करता है, मतलब पार्स ट्री जनरेट करता है। अब सबसे पहले सबसे पहले काम के ऊपर के जो पॉइंट्स है वो देख लेंगे हम लोग, एंड then उसके बाद दूसरे काम के ऊपर क्या कहना चाहता है हमारा, आई uh, मीन ये वीडियो क्या कहना चाहता है वो हम देखेंगे। तो सबसे पहले काम के पॉइंट्स के ऊपर आता है। सबसे पहले काम के जो पॉइंट्स है वो ये कहता है, पहला पॉइंट ये कहता है कि syntax analysis का जो फेज है वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट फेज है natural language processing का, दैट्स ओके। सेकंड पॉइंट ये कहता है कि इस फेज का पर्पज़ ये है कि एक सेंटेंस में का एग्जैक्ट मीनिंग या डिक्शनरी मीनिंग को ड्रॉ करना, ये इस फेज का पर्पस है। अगला पॉइंट ये कहता है कि सिंटैक्स का मतलब ही ये होता है कि एक सेंटेंस जिसमें जो वर्ड्स है वो ग्रामेटिकली सही है, ये सिंटैक्स का मतलब होता है। सिंटैक्स मतलब I mean syntax analysis में का सिंटैक्स, उसका मतलब ये होता है। अगले पॉइंट के ऊपर आते हैं। अगला पॉइंट ये कहता है in natural language processing syntactic analysis is used to assess how natural language aligns with the grammatical rules. इसका मतलब यह है कि natural language कैसे ग्रामेटिकल रूल्स के साथ अलाइन कर रहा है, इस चीज़ को असेस करने का काम होता है सिंटैक्टिक एनालिसिस का, ठीक है। अगले पॉइंट के ऊपर आते हैं। अगला पॉइंट ये कहता है कि syntactic analysis helps us to understand the role played by different words in the body of the text. इसका मतलब यह है कि हमारा जो सिंटैक्टिक एनालिसिस है वो हमें ये अंडरस्टैंड करने के लिए हेल्प करता है कि हमारे जो टेक्स्ट है उसमें जो वर्ड्स होता है वो हर एक वर्ड कौन सा रोल प्ले करता है। इसका मतलब हम पार्सिंग में समझने वाले हैं तो उसमें आपको समझ जाएगा इस सेंटेंस का मतलब, ठीक है। अब ये यहाँ पे एग्जाम्पल दिया गया है। एग्जाम्पल ये है innocent peaceful cat sleep little. अब ये जो सेंटेंस है वो रिजेक्ट हो जाएगा क्योंकि ये ग्रामेटिकल कोई सेंस नहीं बना रहा है, but at the same time innocent little cats sleep peacefully, ये सेंटेंस एक्सेप्ट हो जाएगा क्योंकि ये ग्रामेटिकली सेंस बना रहा है। अब syntax analysis के दूसरे काम के ऊपर आता है which is parsing. Parsing का मतलब होता है पार्स ट्री जनरेट करना, बट पार्स ट्री जनरेट करने से पहले वो करता है पार्ट ऑफ स्पीच टैगिंग। इसका मतलब सेंटेंस में जितने भी वर्ड्स होता है हर एक वर्ड का पार्ट ऑफ स्पीच क्या है ये वो निकालता है। फॉर एग्जाम्पल अगर सपोज मेरे पास सेंटेंस है अनुराग एट द रैट, ठीक है, तो अभी अनुराग हमारा नाउन है, देन एट हमारा वर्ब है, द आर्टिकल है और रैट जो है वो नाउन है, ठीक है। एक वीडियो मेरा ये था, आई मीन एक वीडियो में मैंने इसको गलती से डिटर्मिनेंट बोल दिया था, तो वो आर्टिकल है, ठीक है, मैं उसके उस वीडियो के कमेंट में डाल दूंगा, ठीक है। सो अभी अनुराग, आई मीन ये पार्ट ऑफ स्पीच टैगिंग इसको कहते हैं, कहते हैं हर वर्ड को उसका कौन सा पार्ट ऑफ स्पीच है वो असाइन करना, इसको पार्ट ऑफ स्पीच टैगिंग करते हैं, कहते हैं। एंड then उसके बाद वो पार्स ट्री जनरेट करता है, पार्स ट्री ऐसे जनरेट होता है।
Noun, then noun phrase, then verb, article, noun, ये नाउन फ्रेज एंड ये वर्ब फ्रेज एंड then ये पूरा का पूरा हमारा फिर सेंटेंस बनता है। अब यहाँ पे पार्स ट्री बनाने के पीछे भी बहुत सारे फायदे होते हैं। सबसे पहला मेजर फायदा होता है कि ये चेक हो जाता है कि सेंटेंस ग्रामेटिकली करेक्ट है यानी जो इसका मकसद ही होता है syntax analysis का। एंड सेकंड ये होता है कि पार्स ट्री जो होता है वो हमारा जो अगला फेज है सिंटैक्टिक एनालिसिस, syntax analysis के बाद सिंटैक्टिक एनालिसिस आता है, तो उसके लिए भी बहुत ज़्यादा यूजफुल और बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है, ठीक है। अब आई होप आपको syntax analysis समझा होगा। This was the end of the video. Notes are very important. Notes में हमने हर एक क्वेश्चन और उनके आंसर्स कवर किए हैं जो यूनिवर्सिटी पेपर में 110% आते हैं and this is according to latest syllabus, ठीक है। कोई भी आपको अगर डाउट है तो मेरा नंबर डिस्क्रिप्शन में है, मुझे व्हाट्सअप कीजिए एंड जो भी आपका डाउट है नोट्स के रिगार्डिंग आप मुझसे पूछ सकते हो, ठीक है। So thank you watching this video and have a nice day, bye bye.